दोस्तों अभी हम लोग यहाँ पे बात करेंगे बिग बैश लीग के मैच नंबर 37 के बारे में, जो कि यहाँ पे खेला जाएगा Brisbane Heat versus Perth Scorcher के बीच में। इसकी हम लोग यहाँ पे काफी ज्यादा डीपली बात करने वाले। सबसे पहले बात करेंगे विनिंग परसेंटेज को लेके कि कौन सी टीम के कितने विनिंग चांसेस यहाँ पे है। इससे क्या होगा, एक तो आपका आज का जो टीम कॉम्बिनेशन बनेगा वो काफी ज्यादा स्ट्रांग बनेगा, प्लस आप लोग के लिए जो इस मैच के लिए ट्रम्प प्लेयर चाहिए जो कि आपको वन साइडेड विन कराने में आपके हेल्प करेंगे, उनको ढूंढने में काफी ज्यादा ईजी रहेगा। क्योंकि आप लोग देखते हो जो विनिंग टीम होती है ना, उसकी तरफ से जो ट्रम्प प्लेयर होते हैं उनके चलने के चांसेस काफी ज्यादा हाई होते हैं। तो जो पहला पॉइंट होता है फैंटेसी में वो आपका ये जानना जरूरी है कि दोनों टीमों में से यार कौन सी टीम के विनिंग चांसेस ज्यादा है। तो अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे जो पर्थ स्कॉचर की टीम है इनके अराउंड इस मैच में 65% विनिंग चांसेस है। वहीं यहाँ पे जो ब्रिस्बेन हीट की टीम है इनके यहाँ पे सिर्फ thirty percent thirty five percent ही विनिंग चांसेस है। इससे आपको एक चीज समझ में आ रही होगी कि आपको जो फेवर लेके चलना वो आपको पर्थ स्कॉचर का लेके चलना और पर्थ स्कॉचर की तरफ से ही आपको यहाँ पे ट्रम्प प्लेयर लेके चलना है। क्योंकि अगर आप लोग रिसेंटली देखोगे यहाँ पे जो पर्थ स्कॉचर की टीम है इस सीजन में आठ मुकाबले अभी तक खेल चुकी है, आठ में से छह मुकाबले जीते, सिर्फ दो मुकाबले हारे, यानी कि बहुत टॉप के फॉर्म में चल रही है। वहीं यहाँ पे जो ब्रिस्बेन हीट की टीम आपको दिखेगी, इन्होंने इस सीजन में सात मुकाबले खेले, सात में से सिर्फ दो मुकाबले जीते और पांच मुकाबले इस टीम ने हारे, यानी कि इनका जो रिसेंट फॉर्म है ना वो काफी ज्यादा बेकार चल रहा है as compare to Perth Scorcher. तो आप लोग यहाँ पे ये भी कह सकते हो कि जो पर्थ स्कॉचर की टीम है वो इस मुकाबले को वन साइडेड विन करने की पूरे चांस रखती है। तो आपका जो यहाँ पे कॉम्बिनेशन बनेगा वो पर्थ स्कॉचर के फेवर में बनेगा। सीवीसी एंड जो ट्रम्प प्लेयर आपको चाहिए वो आपको पर्थ स्कॉचर की तरफ से ही पिक करके चलना है। इससे पहले अगर आप लोग यहाँ पे फ्रेंड्स दस जो बिग बैश लीग के हेड टू हेड मुकाबले दोनों टीमों के बीच में हो चुके हैं आज तक, उनमें से देखो सात बार यहाँ पे पर्थ स्कॉचर की टीम ने विन किया, यानी कि यहाँ पे भी हेड टू हेड रिकॉर्ड में देखो सेवेंटी परसेंट जो फेवर है ना वो यहाँ फ्रेंड्स यहाँ पर्थ स्कॉचर का निकल रहा है। सिर्फ तीन ही मुकाबले ऐसे हुए हैं जो यहाँ पे ब्रिस्बेन हीट की टीम यहाँ पे विन कर पाई है। तो इससे आपको ये चीज समझ में आ रही होगी कि पर्थ स्कॉचर का रिसेंट फॉर्म भी तगड़ा है और इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड भी तगड़ा है। तो सिंपली आपको यहाँ पे जो फेवर लेके चलना है वो आपको पर्थ स्कॉचर का ही लेके चलना है, ठीक है। अभी पिच की बात करेंगे, लेकिन उससे पहले यार आप सभी लोगों से कहूंगा कि फाइनल टीम तो आपको टेलीग्राम के ऊपर मिलेगी, आप लोग समझदार हो, टेलीग्राम को ज्वाइन आप लोग याद से जरूर से कर लेना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स, टॉप के comment दोनों जगह आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। और वीडियो अगर आपको पसंद आएगा तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को एक लाइक आप लोग जरूर से कर देना, चैनल को भी यार आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो सब्सक्राइब आप लोग जरूर से याद से कर लेना, ठीक है। अब यहाँ पे पिच की बात करेंगे तो फ्रेंड्स पिच अगर आप लोग यहाँ पे देखो तो ये गब्बा ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया का ये ग्राउंड होने वाला है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप लोग फ्रेंड्स देखो लास्ट के जो दस मुकाबले हुए ना, दस मुकाबलों में हम लोगों ने क्या देखा कि यहाँ पे जो on an average first inning का स्कोर है वन सिक्सटी सिक्स है और यहाँ पर जो सेकंड इनिंग का स्कोर बनता है वो बनता है वन फिफ्टी थ्री, यानी कि ओवरऑल देखोगे लगभग बैलेंस पिच आपको मिलने वाला, चाहे टीम यहाँ पे बैट फर्स्ट करे यहाँ पे चेज करे, दोनों को लगभग इक्वल सपोर्ट मिलता है। बैट्समैन यहाँ पे बहुत अच्छे से एंजॉय करते हैं, यानी कि रन यहाँ पे अच्छे खासे बन जाते हैं। अगर आप लोग दस मैचों में देखोगे यहाँ पे क्या हुआ तो यहाँ पर छिहत्तर विकेट जो है यहाँ पे पेसर ने निकाले और छत्तीस विकेट यहाँ पे स्पिनर ने निकाले, यानी कि लगभग डबल से भी ज्यादा एडवांटेज यहाँ पे किसको मिलता है, पेसर को मिलता है। स्पिनर भी गेम में आते हैं, लेकिन स्पिनर ना थोड़ा सा जब मैच स्टार्ट हो जाता है, यानी कि अराउंड आठ दस ओवर का मैच स्टार्ट हो जाएगा, उसके बाद थोड़ा सा पिच स्लो होती है, तब जाके स्पिनर यहाँ पे गेम में आते हैं, ठीक है। तो आप लोग स्टार्टिंग के तो स्पिनर आप लोग अवॉइड कर लेना जो पहले बॉलिंग करेंगे, आप लोग थोड़ा सा जो सेकंड इनिंग के बॉल स्पिनर है एंड जो थोड़ा सा यहाँ पे डेथ में यहाँ पे स्पिन कराते हैं उनको आप लोग यहाँ पे अपनी टीम में पिक करके चल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो फ्रेंड्स यहाँ पे जो बैट्समैन है उनको बहुत अच्छी यहाँ पे हेल्प मिलती है, तो बैट्समैन प्लस यहाँ पे जो पेसर है उनके ऊपर आप लोग का स्पेशली फोकस होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे वेदर की बात करेंगे तो सोलह परसेंट के आसपास यहाँ पे बारिश के चांसेस है, तो इससे आप लोग समझ सकते हो कि बारिश ना के बराबर होगी, क्योंकि जब ट्वेंटी से थर्टी परसेंट के अराउंड यहाँ पे बारिश के चांसेस होते हैं तभी बारिश आने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं, ठीक है। ट्वेंटी से नीचे आप लोग को ये मानना है कि बारिश लगभग ना के बराबर ही होती है, ठीक है। अब यहाँ पे ब्रिस्बेन हीट की प्लेइंग की बात करेंगे, देखो प्लेइंग में एक आध चेंज भी हो सकता है। यहाँ पे देखो Colin Munro and Josh Browne आपको ओपन करके देखेंगे। First down Nathan McSweeney, then आपको यहाँ पे सेकंड डाउन पे यहाँ पे सैम बिलिंग्स, देन आपको यहाँ पे जो है Ross Wesley, Jamie Peirson, Max Bryant, Michael Neser, Michael Scattini, फिर आपको फ्रेंड्स यहाँ पे माइकल स्वेप्सन और यहाँ पे मैथ्यू कुहनेमैन, ठीक है। ये आपको इनकी प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन यहाँ पे देखने को मिलेगी। अगर आपको इनका स्टैट्स देखना तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। जो बिग बैश लीग में इनका रिसेंट स्टैट्स है वो आप लोग यहाँ पे देखिए। कॉलिन मुनरो का बहुत अच्छा फॉर्म में चल रहा, तो लेना ही लेना, सीवीसी भी कर सकते हो। और जो बीबीएल का कैरियर इनका वहाँ पे भी थर्टी थ्री का एवरेज है। जॉस ब्राउनी फ्रेंड्स अभी तक देखो चार मैच खेले, चार में से दो मैच में ये बंदा चला, दो में फ्लॉप भी हुआ। पच्चीस का एवरेज बीबीएल का, यानी कि हिट एंड मिस प्लेयर आप लोग थोड़ा सा कह सकते हो, तो ग्रैंड के ऊपर ज़्यादा रिकमेंडेड रहेंगे। फिर यहाँ पे फ्रेंड्स मैक्सविनी की बात करूंगा, लास्ट में जिन्होंने बॉलिंग भी कराई थी, भले विकेट नहीं मिला। इससे पहले जो दो मैच खेले थे उसमें देखो अच्छी बैटिंग इस बंदे ने की है, बैट्समैन अच्छा है, बहुत अच्छे अच्छे हिट्स लगा तो आप लोग इस बंदे के साथ डेफिनेटली जा सकते हो। फिर यहाँ पे फ्रेंड्स बात करूंगा सैम बिलिंग्स की, इनकी तरफ से देखा जाए तो फ्रेंड्स कॉलिन मुनरो के बाद जो एक ऐसा क्लासिक प्लेयर है जो कि गेम को पलटने की पूरी क्षमता रखता हुआ है यहाँ पे सैम बिलिंग्स, ठीक है। रॉस वेस्ली थोड़ा सा नीचे बैटिंग कर रहे हैं, अगर बॉलिंग कराएंगे तो हम इंपॉर्टेंट है। अगर फ्रेंड्स इनको प्रॉपर चार ओवर मिलते हैं तो तब आपको ये टीम में लेके चलना, बाकी आप लोग इग्नोर भी इनको कर सकते हो, ठीक है। जेमी पियर्सन आपको ग्रैंड के ऊपर ज़्यादा ट्राई करना। मैक्स ब्रियंट फ्रेंड्स इनको मैं ग्रैंड के ऊपर ट्राई करने को कहूँगा क्योंकि बहुत नीचे बैटिंग कर रहे हैं, ठीक है। हो सकता है टीम इनकी जगह पे किसी और प्लेयर को भी मौका दे सकती है। माइकल नेसर की बात करूँ फ्रेंड्स, बैट प्लस बॉल दोनों जगह से अच्छा परफॉर्म करता तो आपको टीम में लेके चलना ही चलना, सीवीसी भी कर सकते हो। माइकल स्कैटकी फ्रेंड्स इनकी तरफ से देखोगे बहुत अच्छे यहाँ पे बॉलर रहे इस सीजन में, विकेट निकालते ही निकालते, तो आप लोग इनके ऊपर भी जा सकते हो। माइकल स्वेप्सन फ्रेंड्स इस सीजन यार कुछ खास फॉर्म नहीं चली तो आप लोग इग्नोर कर सकते हो। कुहनेमैन की बात करूंगा, इनका भी थोड़ा हिट एंड मिस फॉर्म रहा, यानी कि लगातार विकेट भी देखोगे तो निकाले ही हैं और कभी कभी विकेट नहीं भी मिलता है इनको, तो इनको मैं ज़्यादा ग्रैंड के ऊपर ही आपको रिकमेंड करूंगा। बीबीएल का कैरियर देखो सत्ताईस में जब इक्कीस विकेट है, यानी एक का भी इनका एवरेज नहीं निकला, इसीलिए मैंने ग्रैंड के ऊपर इनको ज़्यादा रिकमेंड किया है। तो दोस्तों अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे पर्थ स्कॉचर की प्लेइंग के बारे में। इनकी तरफ से आपको यहाँ पे नाथन स्कैंजी आपको ओपन करके देखेंगे, बहुत अच्छे बैट्समैन है, ट्रंप टाइप के प्लेयर आप लोग के लिए हो सकते हैं, क्योंकि इनका सिलेक्शन अगर आप लोग देखोगे ना बहुत कम आपको मिलेंगे और ये बंदा आप लोग के लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है, खासकर ग्रैंड के ऊपर तो आप लोग एक आध टीम में लेना ही लेना। स्मॉल लीग में अगर आप लोगों को ट्रंप चाहिए स्पेशल है तो आप लोग यहाँ पे ले सकते हो, ठीक है। कैमरन बैंक्रॉफ्ट लास्ट मैच आपको याद होगा हमने वीसी किया था, लोग इनको अपनी टीम में भी नहीं पिक करे थे, मैंने आपको इनकी क्लास भी बताई थी, बहुत जबर, जबरदस्त बैट्समैन है और यहाँ पे अच्छे हिट्स लगा सकते हैं और आपको पता है ड्रीम टीम के भी कैप्टन बने थे, ठीक है। तो इसी टाइप से फ्रेंड्स ये अगेन आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। देन आपको फर्स्ट डाउन यहाँ पे एरोन हार्डी सीवीसी के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि देखो फर्स्ट डाउन बैटिंग भी करे, पूरे चार ओवर की बॉलिंग भी करा के देंगे, तो सबसे बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन होने वाले, ठीक है। फिर आपको यहाँ पर निक हॉप्सन, देन आपको Josh Inglis, Ashton Turner, Matthew Kelly, फिर यहाँ पे आपको Cooper Connolly and Andrew Tye, Jason Behrendorff और यहाँ पे लेंस मॉरिस। ये आपको फ्रेंड्स इनकी प्लेइंग यहाँ पे देखने को मिलेगी। रिसेंट स्टेट्स अगर आपको देखना है, स्कैंजी ने देखो अभी एक ही मैच खेला, एक मैच के बेस पे आप लोग जज नहीं कर सकते हो, बैट्समैन बहुत अच्छा। इससे पहले अगर आप लोग इनका रिसेंट फॉर्म देखो तो एक सेंचुरी भी इनकी आई थी जो इससे पहले इन्होंने सीरीज खेली थी, ठीक है। तो इसके बेस पे आप लोग, मैं आपको बता रहा हूँ कि ये बंदा आप लोग के लिए गेम चेंजर भी साबित हो सकता है, क्योंकि जब चलता है ना ये तो फ्रेंड्स बहुत बड़े बड़े हिट्स लगाता है, ठीक है। कैमरन बैनक्रॉफ्ट लास्ट में सेवेंटी सिक्स पे यहाँ पे देखो नॉट आउट रहे थे, इससे पहले भी कैरियर बहुत अच्छा रहा इनका, और थर्टी टू का एवरेज है बीबीएल में, तो लेके चलना ही चलना आपको, ठीक है। एरोन हार्डी तो यार आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे, सीवीसी भी आप लोग बना सकते हो क्योंकि बैट प्लस बॉल दोनों जगहों से परफॉर्म करते हैं। फर्स्ट डाउन बैटिंग लास्ट में जो फिफ्टी सेवन रन बना के आ रहे, इससे पहले बैट प्लस बॉल दोनों जगहों से परफॉर्म अच्छा किया है, ठीक है। निक हॉब्सन की बात करूंगा, ग्रैंड के ऊपर थोड़ा ज़्यादा रिकमेंडेड रहेंगे। फिर आपको यहाँ पे जॉस इंग्लिश, इनको भी मैं जो है अगर ये टीम पहले बैटिंग करते तब आप लोग इस प्लेयर को ले सकते हो, बाकी आप लोग इग्नोर भी कर सकते हो अगर ये टीम चेज कर रही है, क्योंकि जो सामने की टीम है ना थोड़ी सी वीक है, तो हो सकता है थोड़ा सा छोटा सा ही स्कोर बनाए, जैसे इनका जो टॉप थ्री या फिर टॉप फोर तक ही यहाँ पे चेज हो जाए और जॉस इंग्लिश तक इनको ज़्यादा मौका न मिले बैटिंग का, ठीक है। इनकी हाथों बैटिंग ही ना आ पाए। एस्टो टर्नर को भी आपको तभी लेना। अब यहाँ पे बात करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे सी कॉले के, तो एक ही मैच खेला था, उसमें फ्रेंड्स विकेट नहीं मिल पाया था। फिर फ्रेंड्स यहाँ पे एम मैथ्यू कैली ने दो विकेट निकाले थे, एंड्रू टाई ने तीन विकेट निकाले, बहुत अच्छी बॉलिंग ओवरऑल यहाँ पे एंड्रू टाई ने निकाली है। और फ्रेंड्स सबसे सेफ कैप्टन रहेंगे इस मैच के लिए, क्योंकि बहुत अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं इस सीजन में, लगातार विकेट निकाल के आ रहे हैं, ठीक है। जैसन बेहरेनडॉर्फ फ्रेंड्स ये भी लगातार विकेट निकाले रहे हैं, चाहे एक एक ही विकेट निकाल रहे हैं लेकिन कंटिन्यू निकाले, ठीक है। एल मॉरिस ने पहला मैच खेला, दो विकेट निकाले, बहुत कमाल की बॉलिंग कराई थी, तो डेफिनेटली इनको भी लेना बनता है। फिर आपको बात करूंगा यहाँ पे सीवीसी के लिए, स्मॉल लीग के लिए, तो यहाँ पे देखो Andrew Tye and Michael Neser, तो आप लोग के लिए सबसे बेस्ट कैप्टन हो सकते हैं। एक और कैप्टन मैंने आपको बताया था एरोन हार्डी, ठीक है। तो ये तीन आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए सबसे बेस्ट सीवीसी हो सकते हैं। ग्रैंड लीग खेलो, ग्रैंड लीग के ऊपर स्कैटरी, एस्टोन टर्नर, कॉलिन मुन्नो, इनके साथ आप लोग यहाँ पे सीवीसी जा सकते हो, ठीक है। एक और प्लेयर मैंने आपको बताया था वो है कैमरन बैनक्रॉफ्ट एंड यहाँ पे स्कैंजी, इन दोनों को भी आप लोग कैप्टन जरूर से कर लेना ग्रैंड लीग के ऊपर, क्योंकि ये आप लोग के लिए गेम चेंजर साबित हो सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बात करें फ्रेंड्स हम लोग फैंटेसी टीम जो हमारी अभी के लिए बन के आई, देखिए यहाँ पे कैप्टनसी एंड्रू टाई को, वाइस कैप्टनसी माइकल नेसर को मैंने दी है, आप चाहो तो एंड्रू टाई को भी यहाँ पे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देके चल सकते हो, ठीक है। टीम कुछ इस प्रकार से है। अगर आपको फ्रेंड्स ये टीम पसंद आई, ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम के ऊपर दूंगा, कुछ भी बदलाव होगा टीम में, जैसे एक दो न्यूज़ निकल के आ रही है कि फ्रेंड्स आज जो है कुछ नए प्लेयर भी खेल सकते हैं, तो उनका सारा का सारा अपडेट मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर देने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, पहली बार चैनल तक पहुंचे हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना। मैं मिलूंगा आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।